जब Cirkus मूवी का ट्रेलर रिलीज़ किया गया था यूट्यूब पर, तब इस ट्रेलर को देखकर यार सच में कहीं से भी फीलिंग नहीं हो रही थी कि यार ये मूवी बहुत अच्छी होगी या फिर इसके अंदर हमें यूनिक स्टोरी या यूनिक चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। एक्चुअल में ये मूवी वैसे अंगूर एक मूवी है, उसकी रीमेक है। अब रीमेक तो इन्होंने क्या बनाया है, उसका कचरा ही बना के रख दिया है। सच में इन्होंने ऐसा ही करके रखा है। ट्रेलर देखकर तो वैसे ही उम्मीद नहीं थी, फिर सोचा था कि यार जब मूवी आ जाएगी तब बात करेंगे। एटलीस्ट तेईस दिसंबर को ये मूवी थिएटर्स में रिलीज हो भी जाती है। अब देखो काम करके मैं मतलब अपना जॉब करके मूवी देखने गया इस उम्मीद में कि यार मेरा माइंड सही हो जाएगा, क्योंकि जॉब में है थोड़ा बहुत यार हर टाइम जो भी जॉब जो भी जॉब चल रही है, तो लगा कि यार थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट मूवी जाकर ले लेते हैं। इसने सर में दर्द कर दिया यार सच में। जब मूवी देखकर बाहर निकला मैं लिटरली ये सोच रहा था यार क्या देखा यार, ये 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 देखने के लिए मैंने अपने पैसे दिए, बर्बाद कर दिए, जो मेहनत से कमाते हैं और इन जैसी कचरा मूवीज़ में हम बर्बाद कर देते हैं। ये जो मूवी की स्टोरी है जो मैं बात करूँ तो देखो दो घंटे बीस मिनट के आसपास ये मूवी एक्चुअल में इसकी जो लेंथ है वो ये है। अब इस मूवी में जो स्टोरी हमें देखने को मिलने वाली है कि जो इसकी थीम है या फिर कहें कि जो इसका संदेश देने का मतलब ये जो संदेश देना चाहती है वो ये है कि दो सगे भाइयों में इतना प्यार नहीं हो सकता है कि अगर वो दो सगे भाई नहीं है, एक किसी और बिरादरी से एक किसी और बिरादरी से, उन दोनों को बचपन में या छोटे बच्चे होते हैं अगर एक परिवार के पास रखते हैं, उनकी परवरिश अच्छी की जाए तो उनके बीच में बहुत अच्छा परिवार मतलब उनके बीच में बहुत अच्छा रिलेशन बनेगा, इतना खून वाले रिश्तों में नहीं बनता। तो यहाँ पर ये वो बताने की कोशिश करें और इस चीज़ को वो जोड़ देते हैं। देखो इसको मैं स्टार्टिंग में समझ गया था ये जोड़ना किससे चाह रहे थे, ये हिंदू मुस्लिम से जोड़ना चाह रहे थे। ये बता रहे थे कि हिंदू मुस्लिम में बहुत प्यार हो सकता है या फिर धर्म धर्म के लोगों में, अलग अलग धर्म के लोगों में अलग ज़्यादा प्यार हो सकता है, ये वो बताने की कोशिश कर रहे थे, जो बॉलीवुड हमेशा ऐसे ही करता आया है। जैसे अपनी वो बताता है कि हाँ ऐसे प्यार बढ़ाओ, वो अलग बात है कि इन्होंने कितना प्यार दिखाया है। क्या है। अब यहाँ पर इस थ्योरी को प्रूव करने के लिए एक Dr Roy नाम का एक व्यक्ति होता है, तो वो क्या करता है, दो जोड़ी जुड़वा बच्चे इसमें दिखाए गए हैं, रणवीर Ranveer Singh और यहाँ पर वरुण शर्मा। तो Ranveer Singh के भी दो जुड़वा हैं और वरुण शर्मा के भी दो जुड़वा हैं। तो ये क्या करते हैं, दो जुड़वा एक Ranveer Singh उठा के वरुण सिंह वरुण शर्मा के पास और वरुण शर्मा का जुड़वा उठा के Ranveer Singh के पास। अब इन दोनों बच्चों को एक फैमिली को दे दिया जाता है और इन दोनों बच्चों को एक दूसरी फैमिली को दे दिया जाता है। अब डॉक्टर यहाँ पर अपनी वो थ्योरी प्रूफ करना चाहता है कि देखो दो सगे भाई अब अलग अलग कर दिए मैंने, अब देखो इन दोनों के बीच में कितना प्यार होगा, दोनों कैसे आगे निकलेंगे। अब पूरी मूवी के दौरान आपको कहीं पर भी इन दो अलग अलग बच्चे जो बदले गए हैं इनमें कोई आपको प्यार देखने को नहीं मिलेगा, ये एक दूसरे की केयर कैसे करते हैं ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। मुझे लिटरली कहीं देखने को नहीं मिला। लास्ट में जब मूवी खत्म होती है तो उस मूवी में लास्ट के अंदर एक भाषण चेप देते हैं जहां पर अपनी ये थ्योरी प्रूफ करते हुए डॉक्टर बोलता है कि देखो दो अलग अलग बच्चे हैं, इनमें आपस में कितना प्यार हो गया, पूरी मूवी में वो कहीं पर भी नहीं होता। और फिर यहाँ पर हिंदू मुस्लिम की वो बात आ जाती है या फिर अलग अलग धर्म की वो बात आ जाती है। जबकि इस लास्ट वाले सीन का ये कुछ सेकंड का एक भाषण होता है, इस लास्ट वाले सीन का ये बात का किसी भी पूरी मूवी में किसी भी चीज़ से कोई नाता नहीं होता, ऐसा कुछ हमें देखने को नहीं मिलता। हाँ, ये इसलिए बोला जाता होगा कि भाई हाँ, जनता को लगे कि देखो यार कितने अच्छे विचारों के साथ ये मूवी बनाई गई है <laughs> और वाकई में उन विचारों का उस मूवी में कहीं पर भी और कहीं जिक्र नहीं किया गया और लास्ट में कुछ सेकंड उसको दे दिए गए। तो ये होगी मूवी की स्टोरी। अब यहाँ पर बात करें, इसमें दो एक्ट्रेस हैं, एक तो है Jacqueline Fernandez है बस है, दूसरे हैं अपने Pooja Hegde. तो यहाँ पर इन दोनों एक्टर्स को मूवी में क्यों लिया गया, इनके रोल क्या थे, सच कहूँ इसका जवाब तो मुझे लगता है मेकर्स के पास भी नहीं होगा, भाई साहब क्यों ले लिया। अब यहाँ उसके अलावा मूवी के अंदर मतलब इसमें जो एडिटिंग या इसमें जो कलर ग्रेडिंग जो देखेंगे ना, मैं सच कहूँ यार कलर ग्रेडिंग के नाम पे आपने फोटो एडिट की होगी, फोटो फोटो एडिट के दौरान आप सैचुरेशन बहुत हाई बढ़ा देते हैं तो वो हरा हरा जब आपके सामने आता है तो वो सब चीज़ें इसके अंदर मुझे दिख रही थी। बस इसकी सैचुरेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा रखी है, वो फीलिंग आ रही थी। वीएफएक्स हो गए या जो डायलॉग इसके अंदर हो गए, जो जिस तरीके की हरकत इसके अंदर की गई, वो कहीं से भी आपको हजम नहीं होने वाली है। पूरी मूवी में मुझे दो या तीन मिनट हंसी आई होगी, सच कहूँ मैं, वो भी आ, मतलब कुछ जो को एक्टर थे उनके द्वारा जो एक्टिंग की जा रही थी, वो उनके जो डायलॉग थे उनके मुझे वो पसंद आए थे। Ranveer Singh की जो कॉमेडी टाइमिंग है, सच कहूँ इनके सहायक जो कलाकार थे उन्होंने उनको बचाया है, जिस तरीके उन्होंने परफॉर्मेंस दी है या फिर थोड़ा बहुत उन्होंने उनके अच्छे डायलॉग थे। जॉनी लीवर है इनके अंदर, तो उनका कोई मतलब वेस्ट ही गया, लास्ट के अंदर उनको थोड़ा बहुत टाइम दिया जाता है। और सच में यार जिस तरीके की एक्टिंग या फिर कहें कि जिस तरीके की परफॉर्मेंस उसके द्वारा उनके द्वारा करवाई गई है, मैं नहीं कहूँगा कि उन्होंने कोई ख़राब किया, लेकिन एक वेस्ट कर दिया है, इतने सारे कलाकार लेकर उनसे सही ढंग से काम करवा सकते थे, वो सब चीज़ें नहीं हुई। और सच में मूवी में बिल्कुल भी मुझे कहीं पर भी इंजॉय तो हुआ ही नहीं, एंटरटेनमेंट तो मुझे कहीं मिला ही नहीं। हाँ भले ही सर दर्द जरूर हुआ। अगर मूवी में एक ऑप्शन होता ना स्किप करने का थिएटर्स के अंदर, भैया स्किप कर देते हैं, ऐसे आगे आगे निकाल देते हैं, सच में इस ढाई घंटे की या दो घंटे बीस मिनट की मूवी को मैं एक घंटे में ख़त्म कर लेता और एक घंटा बीस मिनट में आराम से शांति से बैठ के अपने सर का इलाज करवा लेता। लेकिन नहीं, ये मूवी देखनी पड़ी भैया दो घंटे बीस मिनट। गानों की अगर बात करूँ तो एक गाना मुझे सही लगा जिसमें दीपिका पादुकोण और Ranveer Singh दोनों एक साथ आते हैं, वो मुझे सही लगा। बाकी मूवी के अंदर तो देखो यार कोई चुम्मा चाटी वगैरह ऐसा कुछ है नहीं। हाँ फैमिली के पर्पज़ से बिहेव करूँ तो ऐसा कोई वल्गर सीन नहीं है, ऐसा कुछ सीन नहीं है जिसमें आपको कोई ऐसी एम्बेरसिंग फील होगी, वो आप देख सकते हैं, वो मुझे सही लगा इस मूवी में। खैर बाकी मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा थ्री आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी, और नहीं देखी है तो रिव्यू आपके सामने है, अपने दिमाग का आप खुद यूज़ करिए, और भी I am D B के ऊपर जाके आप इसकी रेटिंग भी चेक कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।